Hello friends, good morning. This is Sapna Shekhawat. Welcome to my YouTube channel Sparking Future S Shekhawat Bankers. Friends, जैसे कि हमारा डेली का एक सबसे पहले मोटिवेशनल कोट्स होता है जिससे कि हमारा पूरा डे एनर्जी से भरा हुआ होता है, एक पॉजिटिव एनर्जी आती है। उसी तरह आज का हमारा मोटिवेशनल कोट्स है कि जल को बर्फ़ में बदलने में वक्त लगता है, सूरज को निकलने में वक्त लगता है, किस्मत को तो हम बदल नहीं सकते लेकिन अपने हौसलों से किस्मत बदलने में वक्त लगता है। फ्रेंड्स, यहाँ पे सही बात कही है कि किस्मत को हम नहीं बदल सकते कि हमारी किस्मत में क्या लिखा है, बट अपने हौसलों से हम अपनी किस्मत को आराम से बदल सकते हैं। बहुत सारे लोग होते हैं, सोचते हैं कि हमारी किस्मत में तो ये ही नहीं है, हमारी किस्मत में ये नहीं है। फ्रेंड्स, आप अपने लक्ष्य के प्रति ईमानदार रहिए। आपको अगर ईमानदारी के साथ कुछ काम करते हो, हार्डवर्क के साथ कुछ काम करते हो, आप आपको आपके लक्ष्य तक जाना है। अगर आपने हार्डवर्क किया है और पूरी ऑनेस्टी के साथ अगर आपने वो काम किया है तो आप अपनी किस्मत को अपने आप बदल सकते हो। किस्मत हमारे हाथ में होती है, हम अपनी किस्मत को आराम से बदल सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज का हमारा vocab सेशन है, तो फर्स्ट vocab है हमारी टोरिड। टोरिड एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है गरम। Means subject to purchasing or burning heat as a geographical stifling area. Friends, यहाँ पे बात की गई है कि जो हमारा भौगोलिक क्षेत्र के रूप में होता है उसके बारे में बात की। जो भौगोलिक क्षेत्र है वो जलवायु का मतलब जलवायु का गर्म होना या फिर मौसम का गर्म होना या फिर गर्म हवा के रूप में हमारी जो भौगोलिक जो एरिया है उसका गर्म होना या फिर सूर्य के ताप के जलने के कारण गर्म होना। तो यहाँ पे टोरिड का मतलब होता है वेरी हॉट। समझ गए होंगे फ्रेंड्स। synonyms क्या होगा? स्वेल्टरिंग, एरिड, ब्लेजिंग, सीजलिंग। और antonyms क्या होगा? चिली। फ्रेंड्स, यहाँ पे C H I double L Y है। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पे लिखने में मिस्टेक हो गया, टाइपिंग करने में मिस्टेक हो गया। सो फ्रेंड्स, ध्यान रखना है, चिली मीन्स होता है कोल्ड यानी कि ठंडा, कोल्ड, डम्प, मॉइस्ट, फ्रिजिड और वेट। सो फ्रेंड्स, आज की हमारी सेकंड vocab है प्रूडेंट। प्रूडेंट एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है विवेकी या फिर बुद्धिमान। मीन्स एक वाइज पर्सन, यानी कि wise or judicious in practical affairs, sagacious means that कि एक ऐसा पर्सन जो कि व्यवहारिक मामलों में बुद्धिमान हो तथा विवेकपूर्ण तरीके से वो काम करे, या फिर एक ऐसा पर्सन जो विचारशील हो, उसको बोलते हैं प्रूडेंट। synonyms क्या होगा? वाइज, कोटे कोटे कोट्स, डिस्क्रीट, रीजनेबल और विलिजेंट।
Antonyms क्या होगा? Stupid, careless, expensive, foolish, reckless और रैश। सो फ्रेंड्स, आज का हमारा थर्ड vocab है सॉलिडेरिटी। सॉलिडेरिटी एक नाउन है जिसका मतलब होता है एकजुटता, यानी कि एक संगठन होना। Union or fellowship arising from common responsibility, team work. Means that कि एक समूह के सदस्यों के बीच या फिर वर्गों के बीच सामान्य जिम्मेदारियों तथा हितों से उत्पन्न होने वाले संघ क्रिएट करना। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे ये बोल रहा है कि जो सॉलिडेरिटी है इसका मतलब होता है एकजुटता के साथ, मतलब कि एक समूह के सदस्य के बीच एक यूनिटी होना या फिर वर्गों के बीच जो विभिन्न धर्म होते हैं उनके बीच जो सामान्य जो जिम्मेदारी होती है, रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है, या फिर उनके हित के लिए एक, एक है ना संघ को क्रिएट करना, यानी कि एक यूनिटी को क्रिएट करना, मतलब एक यूनियन को क्रिएट करना, उसको बोलते हैं सॉलिडेरिटी। synonyms क्या होगा? कॉन्कर्ड, एग्रीमेंट, कॉन्सेंसस, हार्मनी और सपोर्ट। antonyms क्या होंगे? डिसएग्रीमेंट, डाइवर्स, एंटागोनिज्म और डिस्कॉर्ड। सो फ्रेंड्स, आज की हमारी फोर्थ vocab है एरोडाइट। एरोडाइट एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है विद्वान, हैविंग प्रोफाउंड नॉलेज या फिर characterised by great knowledge. Means that कि एक ऐसा पर्सन जो कि वेल एजुकेटेड हो या फिर एक ऐसा पर्सन जिसमें महान ज्ञान की विशेषता हो, विद्यमान हो, वैज्ञानिक हो किसी चीज़ के प्रति। synonyms क्या होगा? नॉलेजेबल, लिटरेट, इंटेलेक्चुअल, इंटेलिजेंट। और antonyms क्या हो गए? इग्नोरेंट, इल इन्फॉर्म्ड, अनकल्चर्ड और अनएजुकेटेड। सो फ्रेंड्स, आज की हमारी लास्ट vocab है बनालिटी। बनालिटी एक नाउन है जिसका मतलब होता है साधारणतः, means common saying, original, originality. Sorry friends, ये यहाँ पे लिखने में मिस्टेक हो गया। O R I G I N A L I T Y. Okay friends, यहाँ पे क्या होगा, ये ओरिजिनल है ना, इसके आगे I T Y ऐसे लगा देना, इसको हटा देना ए टी I को। सो फ्रेंड्स, ये बन गया common saying originality. Means that कि the, the condition or quality Of a being banal or devoid of freshness or originality, यानी कि एक बैनल होने की सिचुएशन या क्वालिटी होना या फिर ताजगी से भरा हुआ होना या फिर मौलिकता से रहित होना, उसको बोलते हैं बैनलिटी। यानी कि साधारण तरीके से कोई चीज़ है ना जो रियलिटी दर्शाती है, ओरिजिनल है, जो कि फेक नहीं है, उसको बोलते हैं बैनलिटी। synonyms क्या होगा? प्लेटिट्यूड, ट्रूइज्म, बज़वर्ड और प्लेट। antonyms क्या होगा? ओरिजिनलिटी, एपिग्राम, कोइनेज और नुएंस। सो फ्रेंड्स, आज का vocab सेशन अगर आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। सो बाय बाय, मिलते हैं मॉर्निंग टी के साथ कल सुबह छः।